परमात्मा की लाठी, एक सादू वर्षा के जल में प्रेम और मस्ती से भरा चला जा रहा था। कि इस सादू ने एक मिठाई की दुकान को देखा जहां एक कढ़ाई में गरम दूधुबला जा रहा था तो मौसम के हिसाब से दूसरी कढ़ाई में गरमाई गरम जलेबियां त लेकिन सादू की जेब ही नहीं थी तो पैसे भलो कहां से होते। सादू कुछ पलभठी से हाथ से अंकने के बाद चला ही जाना चाहता था। कि नेक दिल हलवाई से रहा न गया और एक प्याला गरम दूध और कुछ जलेबिया सादू को दे दी। मलंग ने गरम जलेबिया ग नए जोश्ट से बारिश की गंदले पानी के छीटे उड़ाता चला जा रहा था। वह इस बात से बेख खबर था कि एक युवा नवंबर विवाहिता जोड़ा भी वर्षा के जल से बचता बचाता उसके पीछे चला आ रहे है। एक बार इस मस्तसादू ने बारिश के गं दाश्ट नहीं हुई। इसलिए वहास्तीन चड़ा कर आगे बढ़ा और सादू के कपड़ों से पकड़ कर कहने लगा अंधा है। तुमको नज़र नहीं आता, तेरी हरकत की वज़ा से मेरी पतनी के कपड़े गीले होगे हैं और कीचर से भर गये हैं। सादू हका बगका स खड़ा था। जबकि इस युवा को सादू का चुप रहनना खुशगवार गुजर रहा था। महिला ने आगे बढ़कर युवा के हाथों से सादू को चुड़ाना भी चाहा। लेकिन युवा की आखों से निकलती नफरत की चिंगारी देखुए है भी फिर पीछे खिसक पर मजबूर हो गई। राह चलते राहगीर भी उदासीनिता से ये सब द्रिश देख रहे थे लेकिन युवा के गुसे को देख कर किसी में इतनी हिम्मत नहीं हुई कि उसी रुग बाते। और आख़ जवानी के निशे में चूर इस युवा के निशे में चूर इस युव अधिसाद ने आकाश की ओर देखा और उसके होठों से निकला वाह मेरे बगवान कभी गरम दूद जलेबिया और कभी गरम तपड लेकिन जो तूचा है मुझे भी वही पसंद है ये कहता हुआ वे एक बार फिर अपने रास्ते पर चल दिया। दूसरी ओर वेह युवा ज अपनी पतनी से हसी मजा करते वे उपर घर के सेडियों तै कर रहा था। बारिश के कारण सेडियों पर फिसलन हो गई थी अचानक युवा का पैर फिसल गया और वेह सेडियों से नीचे गिरने लगा। महिला ने बहुत जोड से शोर मचा कर लोगों का ध्यान अपने पती क और आकरशित करने लगी जिसकी वजह से काफी लोग तुरंट सहायता के लिए युवा की और लपके। लेकिन देर हो चुकी थी युवा का सिर्प भट गया था और कुछी देर में ज्यादा खान बह जाने के कारण इस नौजवान युवा की मौत हो चुकी थी। कुछ लो कुछ मंचले युवकों ने यह बात सुनकर सादू बाबा को घेर लिया एक युवा कहने लगा कि आप कैसे भगवान के भक्त हैं जो किवल एक थपड़क के कारण युवा को श्राप दे बैठे। भगवान के भक्त में रोश्वा गुस्सा हर गिष्ट नहीं होता, आप त सादू बाबा कहने लगा भगवान की कसम मैंने इस युवा को श्राप नहीं दिया, अगर आप ने श्राप नहीं दिया तो ऐसा नौजवान युवा सेडियों से गिर कर कैसे मर गया, तब सादू बाबा ने दर्शकों से अनुखा सवाल किया कि आप में से कोई इस सबघट था क्या उसने युवा के कपड़े को दवगी किया था, युवा बोला, नहीं, लेकिन महिला के कपड़े जरूर खड़ाब हुए थे, मलांग ने युवा की माहों को थामते वे पूछा, फिर युवा क्यों मुझे क्यों मारा, युवा कहने लगा, क्योंकि वे युवा इस महिला का प्रेमी था और ये बरदाश्ट नहीं कर सका कि कोई उसके प्रेमी के कपड़ों को गंदा करे। इसलिए उस युवक ने आपको मारा। युवा बात सुनकर सादू बाबा ने एक जोरदार ठहा का बुलन किया और ये कहता हुआ वहां से विदा हो गया। तो भगवा कि दुनिया का बड़े से बड़ा राज्जा भी उसकी लाठी से डरता है। उस परमात्मा की लाठी दीखती नहीं और आवाज भी नहीं करती लेकिन पचती हैं तो बहुत दर्द देंती हैं। हमारे कर्म ही हमें उसकी लाठी से बचाते हैं बस कर्म अच्छे होने चाहिए झाल झाल